Hi friends, in this video we'll do chapter number 4, A Truly Beautiful Mind of Class 9 Beehive NCERT CBSE textbook. दोस्तों, नौवीं कक्षा के Beehive NCERT CBSE textbook में से हम चौथा पार्ट करेंगे, A Truly Beautiful Mind. My name is Kanaiya Patel. Welcome to my channel Gyanguru Vaani. Please like, share and subscribe my channel without fail. So this story is based on the life of Albert Einstein, the way he was brought up till his last day. ये स्टोरी एल्बर्ट आइंस्टाइन के ऊपर आधारित है ये चैप्टर। यहाँ उनकी परवरिश कैसे हुई, बचपन से लेकर बड़े हुए, उस यहाँ समय का पूरा वर्णन शॉर्ट में किया गया है। हालांकि you will find a lot of things on Google about Einstein. आप गूगल पे भी बहुत सारा इन्फॉर्मेशन पा सकते हो। So let's see what the chapter has to tell us. Albert Einstein was born on 14th March 1879 in the German city of Ulm without any indication that he was destined for greatness. On the contrary, his mother thought Albert was a freak. तो 14 मार्च 1879 में एल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म उल्म नाम की सिटी में जर्मनी में हुआ था। एंड पैदा होते ही उसमें कोई ऐसे लक्षण दिखाई नहीं दे रहे कि ये कोई बड़े बड़े ग्रेटनेस वाले काम करेगा। इसके विपरीत अल्बर्ट आइंस्टाइन के माँ की उसकी माँ की ये सोच थी, उनके माता जी की ये सोच थी कि वो एक फ्रीक है ना। ओवर here freak का मतलब ये है कि एक नॉर्मल बर्ताव नहीं दिखाई दे रहा था अल्बर्ट आइंस्टाइन के बिहेवियर में। To her his head seemed much too large. At the age of 2.5, Einstein still wasn't talking. When he finally did learn to speak, he uttered everything twice. So 2.5 साल की उम्र तक आइंस्टाइन ने बोलना नहीं सीखा था, लेकिन जब वो बोलना सीखे तो हर शब्द को दोबारा रिपीट किया करते थे। Einstein did not know what to do with other children and his classmates called him Brother Boring. तो आइंस्टाइन को यह नहीं पता था कि दूसरे बच्चों के साथ आप क्या करते हो, कैसे इंटरेक्ट करते हो, कैसे खेलते हो, इसलिए दूसरे बच्चों ने उनका नाम रखा था Brother Boring. So the youngest played by himself much for the time. तो ये छोटा बच्चा अकेला ही खासकर अपना समय बिताने का। He especially loved mechanical toys. तो छोटा था तो उसको मैकेनिकल टॉयज बहुत ही पसंद थे। Looking at his newborn sister Maja, he said to have said, "Fine, but where are her wheels?"
तो जब उसकी छोटी बहन पैदा हुई तो उसको देखकर माजा को, जिसका नाम माजा था, उसको देखकर उनकी पहली प्रतिक्रिया यह थी कि अच्छा है, सब कुछ ठीक है, लेकिन इसके पहिए कहाँ हैं? तो you can know the humour about the way a small kid is reacting. तो इस छोटे बच्चे के दिमाग में क्या चल रहा है ये हमको पता चलता है। A headmaster once told his father that what Einstein chose as a profession wouldn't matter because he'll never make a success of anything. तो एक बार उसके हेडमास्टर ने उनके पिताजी को यह कहा था कि आइंस्टाइन अपनी लाइफ में कौन सा प्रोफेशन चूज़ करेगा आगे बढ़कर, उसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वो किसी चीज़ में सक्सेसफुल होगा ही नहीं। तो यहाँ तक आइंस्टाइन की लाइफ हमने देखी कि 2.5 साल की उम्र तक बोलने नहीं सीखे, जब बोलना सीखे तो वर्ड्स को रिपीट किया करते थे, ज़्यादा मैकेनिक्स और मैकेनिकल टॉयज़ में एंग्रॉस्टेड थे, ज़्यादा बच्चों के साथ उनकी बनने की नहीं, और उनकी टीचर्स के भी यही सोच थी कि ये बड़ा होकर कुछ बन पाएगा नहीं। Einstein began learning to play the violin at the age of 6 because his mother wanted him to. तो आइंस्टाइन 6 साल के जब हुए तो वायलिन बजाना सीखने लग गए। क्यों? क्योंकि उनकी मम्मी चाहती थी कि ये वायलिन बजाना सीखे। He later became a gifted amateur violinist, maintaining his skills throughout the life. तो आगे जाकर ज़िंदगी भर वो एक वायलिनिस्ट बने रहे और एमेच्योर वायलिनिस्ट मतलब नौ सीखिया थे और ज़िंदगी भर वो वायलिन बजाते रहे। ना एमेच्योर का मतलब ये भी होता है कि कुछ आप पैशन के लिए, अपनी रुचि के लिए सीख रहे हो, ऐसा नहीं कि आपको कुछ उसमें आगे प्रोफेशन में बढ़ना है, प्रोफेशनल नहीं बनना है, अच्छी अपनी हॉबी मेंटेन करने के लिए ही learn it. But Albert Einstein was not a bad pupil. He went to high school in Munich, where Einstein's family had moved when he was 15 months old, and scored good marks in almost every subject. लेकिन एक स्टूडेंट के नज़रिए से आइंस्टाइन काफ़ी अच्छे थे। वो हाई स्कूल में गए म्यूनिच में, म्यूनिच एक सिटी का नाम है, जहां उनकी फैमिली शिफ्ट हो गई थी जब वो 15 महीने के थे, और वहां उन्होंने तकरीबन हर सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स लाए थे। Einstein hated the school's regimentation and often clashed with his teachers. At the age of 15, Einstein felt so stifled there that he left the school for good. तो स्कूल के नीति नियम और जो स्ट्रिक्टनेस थी, डिसिप्लिन थी, रेजिमेंटेशन जिसको बोलते हैं, उससे ज़्यादा आइंस्टाइन प्रभावित नहीं थे, उनको पसंद नहीं था। उसके वजह से उनकी नोकझोंक भी टीचर्स के साथ होने की, और 15 साल की उम्र में उन्होंने कंटाल कर ये स्कूल को भी छोड़ दिया। स्टिफल्ड मतलब उनको वहाँ घुटन सी महसूस होने की। The previous year, Albert's parents had moved to Milan and left his son with relatives. After prolonged discussion, Einstein got his wish to continue his education in German-speaking Switzerland in a city which was more liberal than Munich. तो उसके एक साल पहले ही एल्बर्ट के पेरेंट्स ने उनके रिलेटिव्स के पास एल्बर्ट को छोड़ दिया था पढ़ाई करने के लिए, और उसके पेरेंट्स मिलान चले गए थे।
एक काफ़ी सारे डिस्कशन के बाद ये नक्की हुआ कि आइंस्टाइन जर्मन स्पीकिंग स्विट्ज़रलैंड में जाकर पढ़ाई करेंगे, जहां वो सिटी बहुत लिबरल कहलाने की कंपैरिजन म्यूनिच के। Now liberal का मतलब ये है कि जहां आपको बोलने की स्वतंत्रता पूरी तरह से हो, अपने विचार विमर्श रखने की पूरी स्वतंत्रता हो। Einstein was highly gifted in mathematics and interested in physics, and after finishing school, he decided to study at a university in Zurich. तो ऐसा बोला जाता है कि गणित में वो बहुत ही गिफ्टेड थे, उनको गणित बहुत ही अच्छा लगने का और उनको इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा फिज़िक्स में भी था। और स्कूल ख़त्म करने के बाद, मतलब पढ़ाई करने के बाद, उन्होंने डिसाइड पढ़ाई ख़त्म करने के बाद स्कूल की उन्होंने डिसाइड किया कि वो ज्यूरिच की किसी एक यूनिवर्सिटी में अपनी पढ़ाई आगे कंटिन्यू करेंगे। But science wasn't the only thing that appealed to the dashing young man with the walrus mustache. तो साइंस एकमात्र चीज़ नहीं थी जिससे वो प्रभावित होने के एक ये यंग आदमी, उनकी वॉलरस मुस्टैच ना, वॉलरस is an animal अगर आपको पता हो, उसके जैसी मूछें रखने के जो होठ के ऊपर कवर हो जाती है, मोटी सी मूछें, वो उनके यंग डेज से ही रखा करते थे। यहाँ दोनों पिक्चर्स में हम देख सकते हैं। He also felt a special interest in a fellow student, Mileva Maric, whom he found to be a clever creature. तो पढ़ाई के अलावा उनकी इंटरेस्ट एक स्त्री में भी वहाँ पड़ी, एक लड़की में भी वहाँ पड़ी जो उनके साथ स्टूडेंट थी, मेलिवा मेरिक नाम की, और उनको ये लड़की एक होशियार प्राणी लगने की। तो क्लेवर क्रीचर का मतलब होता है होशियार प्राणी, लेकिन आप उसको डायरेक्ट सेंस में ना ले, वो तुलना करने के कि यार ये बड़ा होशियार जीव है, जो होशियार व्यक्ति है, ऐसा वो मेरिक के बारे में, मेलिवा के बारे में सोचा करते थे। This young Serb had come to Switzerland because the university in Zurich was one of the few in Europe where women could get degrees. तो ये यंग सर्ब का मतलब वो व्यक्ति जो सर्बिया से है, तो ये लड़की मलविया मेरिक सर्बिया कंट्री से थी। तो वो स्विट्ज़रलैंड इसलिए आई थी क्योंकि स्विट्ज़रलैंड की ये यूनिवर्सिटी जो है ज्यूरिच की, ये उन्हीं यूनिवर्सिटी में से थी यूरोप की जो लड़कियों को डिग्री करने की अनुमति देती थी। तो लड़कियों को पढ़ने के लिए वहीं आना पड़ता था, ऐसी कुछ यूनिवर्सिटीज़ में से एक थी। Einstein saw in her an ally against the Philistines, those people in the family and at the university with whom he constantly had odds. तो यहाँ आइंस्टाइन को मिलेवा मेरिक बहुत पसंद थी, तो उसमें वो एक अच्छी साथी देखने गए थे। लेकिन फिलिस्तीन्स वो पीपल होते हैं जो म्यूज़िक, आर्ट और लिटरेचर के अगेंस्ट होते हैं। तो उसके फैमिली में भी ऐसे लोग थे जो म्यूज़िक, आर्ट और लिटरेचर के विपरीत थे, और यूनिवर्सिटी में भी ऐसे लोग थे। तो ऐसे केस में मेलिवा उसको एक अच्छी पार्टनर की तरह मिली, जो उसको म्यूज़िक, आर्ट और लिटरेचर भी पसंद थे मेलिवा को, और आइंस्टाइन को भी पसंद थे। तो वहाँ उनकी कंपनी अच्छी थी, स्टडीज़ में, साइंस में भी थे और म्यूज़िक, आर्ट और लिटरेचर में भी उनकी अच्छी बनने की। The couple fell in love, later survive in which they put their affection into words, mixing science and tenderness.
तो इन दोनों में प्यार हो गया और फिर उनके लिखे हुए लेटर्स अगर आज हम पढ़ेंगे तो उसमें साइंस का भी मिक्सचर दिखाई देता है और उनके भावनाओं का भी, टेंडरनेस का भी मिक्सचर दिखाई देता है। कैसे? तो wrote Einstein, how happy and proud I shall be when we both have brought our work on relativity to a various conclusion. तो उनके लेटर में लिखते हैं कि मैं उतना कितना खुश और प्राउड फील करूँगा, I am sorry, जब वो देखेंगे कि रिलेटिविटी का जो उनका वर्क है उस पर वो दोनों विक्टोरियस और कंक्लूजन पे आएंगे कि हम दोनों को उसमें सिद्धि प्राप्त हुई। तो उस ज़माने में भी लोग लेटर लिखा करने के एक दूसरे को, तो that's how they used to express their feelings. तो अपनी फीलिंग्स वो लोग लेटर लिख के एक दूसरे को व्यक्त करते थे। In 1900, at the age of 21, Albert Einstein was a university graduate and unemployed. He worked as a teaching assistant, gave private lessons and finally secured a job in 1902 as a technical expert in the patent office in Bern. तो 21 साल की उम्र में उन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, लेकिन उनके पास जॉब नहीं थी। फिर उन्होंने टेक्निकल असिस्टेंट की तरह स्टार्ट किया काम करने के लिए स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, जहाँ वो लेसन्स, प्राइवेट लेसन्स दिया करने के। फाइनली 1902 में उनको एक टेक्निकल एक्सपर्ट की तरह जॉब मिला पेटेंट ऑफिस में, बर्न में। Now patent office वो जगह है जहां आप कोई चीज़ बनाइए, किसी चीज़ का इन्वेंशन करें तो उस पर आपका पेटेंट राइट होता है और वो कोई वर्क काम वो कोई डुप्लीकेशन नहीं कर सकता है, उस पर पेटेंट राइट्स होते हैं। While he was supposed to be assessing other people's inventions, Einstein was actually developing his own ideas in secret. तो उनको उस काम में पेटेंट ऑफिस में ये काम में यह करना था कि लोगों ने किया वो इन्वेंशन को उनको असेस करना था और उस पर मोहर लगानी थी, लेकिन इसके विपरीत वो क्या करने के खुद के आइडियाज़ भी सीक्रेटली डेवलप कर रहे थे। He is said to have jokingly called his desk drawer at work the Bureau of Theoretical Physics. तो वो जिस जगह पे काम करने के वहाँ जो उनका ड्रॉवर था, उस ड्रॉवर को जोकिंगली बोलने के ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स, तो थ्योरेटिकल फिजिक्स का ऑफिस है, ऐसे उन्होंने उस ड्रॉवर को नाम दिया था। One of the famous papers in 1905 was Einstein's special theory of relativity, according to which time and distance are not absolute. तो 1905 में लिखे गए स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी में आइंस्टाइन ने बताया कि टाइम और डिस्टेंस रिलेटिव नहीं है, they are not absolute, absolutely they are not absolute, ऐसा उन्होंने उस पेपर में बताया। Indeed, two perfectly accurate clocks will not continue to show the same time if they came together again after a journey, if one of them had been moving very fast related to the other. तो उनका ये कहना था कि दो घड़ी को अगर आप सही दो घड़ी को आप स्टार्ट करो और एक दूसरी जगह पर है और एक इसी जगह पर है, तो दोनों ट्रैवल करके जब आएगी तो दोनों का समय अलग होगा, ऐसा उस थियोरी में उन्होंने बताया।
तो समय और डिस्टेंस दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है, ऐसा उन्होंने बताया था। तो इसको आगे कैसे एक्सप्लेन करते हैं हम देखेंगे। From this followed the world's most famous formula which describes the relationship between mass and energy. इसमें से मास और एनर्जी का वर्ल्ड मोस्ट फेमस फॉर्मूला निकला, जिसको हम E is equal to mc square समझते हैं। I hope आपको ये पता हो। फिर भी E over here stands for energy, m stands for mass and speed of the light in a vacuum, which is about 3 lakh kilometers per second, is represented with c. तो E is equal to mc square के फॉर्मूला को एक्सप्लेन करने के लिए अच्छे वर्ड में नीचे अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक्सप्लेन किया है। When you sit with a nice girl for 2 hours it seems like 2 minutes. When you sit on a hot stove for 2 minutes it seems like 2 hours. That's relativity. तो वो ये कहते हैं कि जब आप एक अच्छी खूबसूरत लड़की के साथ 2 घंटे तक बैठते हो तो ऐसा लगता है कि 2 मिनट में वो पूरा समय बीत गया, लेकिन जब आप एक गर्म स्टोव पर, चूल्हे पर बैठोगे 2 मिनट के लिए तो ऐसा लगेगा कि 2 घंटे बीत गए हैं। इसको वो कहते हैं relativity. While Einstein was solving the most difficult problems in physics, his private life was unrevealing. Albert had wanted to marry Mileva right after finishing his studies, but his mother was against it. तो जहाँ फिजिक्स के प्रॉब्लम सॉल्व करने में आइंस्टाइन व्यस्त थे, उनके प्राइवेट लाइफ में उतनी मज़ा नहीं थी। एल्बर्ट चाहते थे कि मेलिवा के साथ वो शादी पढ़ाई ख़त्म करते ही कर ले, लेकिन उनकी मदर उसके फेवर में नहीं थी, वो उसके विपरीत थी। वो नहीं चाहते थे कि मेलिवा और अल्बर्ट की शादी हो। She thought Mileva, who was 3 years older than her son, was too old for him. She was also bothered by Mileva's intelligence. तो उसके विपरीत क्यों थी शादी की? क्योंकि उसको लगता था कि उसको पता था कि मेलिवा एल्बर्ट से 3 साल बड़ी है और वो मेलिवा के इंटेलिजेंस से भी वो बॉदर थी। तो मेलिवा यहाँ बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की है, तो उससे वो ज़्यादा आकर्षित नहीं थी एल्बर्ट आइंस्टाइन की mother. She is a book like you, his mother said. Einstein put the wedding off. तो उसकी मम्मी बोलने की कि मेलिवा तेरी तरह एक किताब ही है। तो आइंस्टाइन ने फिर वो शादी वहाँ कैंसिल कर दी, पोस्टपोन कर दी। The pair finally got married in January 1903 and had 2 sons. तो 1903 जनवरी में दोनों ने शादी की और उनके बाद उनको लड़के भी थे, 2 लड़के थे। But a few years later the marriage faltered. Mileva meanwhile was losing her intellectual ambition and becoming an unhappy housewife. कुछ साल बाद उनके मैरिड लाइफ सेटल नहीं थी, क्योंकि मेलिवा जो इंटेलिजेंट थी उसके एम्बिशंस में ज़्यादा उसको प्रोत्साहन नहीं मिल रहा था और वो अनहैप्पी हाउसवाइफ बनकर ही रह गई थी। After years of constant fighting, the couple finally divorced in 1919. Einstein married his cousin Elsa the same year. तो सालों की झगड़े के बाद 1919 में दोनों ने डिवोर्स ले लिया, तलाक ले लिया और उसी साल आइंस्टाइन ने अपनी कज़िन एल्सा के साथ शादी भी कर ली।
Einstein new personal chapter concluded with his rise in the world fame. In 1915, he had published his general theory of relativity, which provided a new interpretation of gravity. तो यहाँ पर्सनल कैरेक्टर चैप्टर ऊपर आया जब उनकी एल्सा के साथ शादी हो गई तो लाइफ में भी बदलाव आ गया और वर्ल्ड फेम भी मिलने लग गया। 1919 में उन्होंने पहले जो स्पेशल थियरी लिखी थी उसके अगेंस्ट अभी उन्होंने जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी लिखी, जिन्होंने वहाँ न्यू इंटरप्रिटेशन ऑफ ग्रेविटी मिली। ग्रेविटी की new interpretation इस जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी में उन्होंने बताया। तो इस जनरल थियरी में क्या बताते हैं? An eclipse of the sun in 1919 brought proof that it was accurate. Einstein had correctly calculated in advance the extent to which the light from fixed stars would be deflected through the sun's gravitational field. So 1915 में आइंस्टाइन ने ऑलरेडी कैलकुलेशन करके बताया दिया था कि 1919 में जो एक्लिप्स होने वाली है, सूर्य ग्रहण होने वाला है, उसमें स्टार्स का दिशा कुछ और जगह पे डिविएट होके दिखेगा। मतलब एक्लिप्स के पहले अगर स्टार किसी एक जगह पे है, तो ग्रहण से पहले अगर स्टार्स किसी एक जगह पर है तो ग्रहण के दरमियान ये स्टार्स किसी और जगह पर नज़र आएंगे, थोड़ा उन पे डिफ्लेक्ट होगा क्योंकि वो लाइट डिफ्लेक्ट होके हम पृथ्वी तक पहुंचेगी, ऐसा उन्होंने बताया। तो ये कैलकुलेशन सूर्य ग्रहण के 4 साल पहले 1915 में ही उन्होंने करके बताया था, जो परफेक्ट निकला। The newspapers proclaimed his work as a scientific revolution. तो न्यूज़पेपर में उनकी बहुत बड़ाई हुई, उन्होंने बोला कि यार ये तो साइंटिफिक रेवोल्यूशन है, बहुत ही बड़ी क्रांति है ये साइंस की दुनिया में। Einstein received the Nobel Prize for Physics in 1921. He was showered with honors and invitation from all over the world and lauded by the press. So इसी काम के लिए 1921 में उनको नोबेल प्राइज़ भी मिला। पूरी दुनिया से इन्विटेशंस आने लगे, पूरी वर्ल्ड में उनको बहुत ही सराहना भी हुई और प्रेस ने भी उनकी बहुत प्रशंसा की। When the Nazis came to power in Germany in 1933, Einstein emigrated to United States. 5 years later, the discovery of nuclear fusion in Berlin had American physicists in an uproar. So 1933 में जब नाजीज ने हिटलर की गवर्नमेंट ने जब जर्मनी में पावर में आई तो आइंस्टाइन हमेशा के लिए इमिग्रेट करके चले गए अमेरिका में। उसके 5 साल बाद जब न्यूक्लियर फ्यूजन की डिस्कवरी हुई तो अमेरिकन साइंटिस्ट बहुत ही बौखला उठे थे, बहुत ही गुस्से हो रहे थे, अपसेट भी थे, नाराज़ भी थे। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर फ्यूजन वो चीज़ है जिससे न्यूक्लियर बॉम्ब या एटम बॉम्ब जिसको हम बोलते हैं वो बनाना जर्मनी ने चालू कर दिया था, उन्होंने उसकी डिस्कवरी कर दी थी।
तो वहाँ से बहुत सारे साइंटिस्ट फासिज्म की वजह से, फासिज्म मतलब डिक्टेटरशिप, एडोल्फ हिटलर एक डिक्टेटर था हम जानते हैं, उसके परेशान होकर वो सारे अमेरिका चले गए थे आइंस्टाइन की ही तरह। And now they were afraid of the Nazis could build another atomic bomb. तो इन साइंटिस्ट को इस चीज़ का डर था कि अब ये नाजीज, ये एडोल्फ हिटलर वहाँ एक नया एटम बॉम्ब भी बना देंगे या एटम बॉम्ब बनाना चालू कर देंगे। इस चीज़ का अमेरिकन साइंटिस्ट को और बाकी सारे साइंटिस्ट को बहुत बहुत डर लग रहा था। At the urging of a colleague, Einstein wrote a letter to the American President Franklin D. Roosevelt on 2nd August 1939 in which he warned a single bomb of this type exploded in a port might very well destroy the whole port together with some of the surrounding territories. तो एक फ्रेंड ने, उनके कलीग ने उनको प्रेरित किया कि प्लीज़ आप कुछ करिए। तो वो फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट जो अमेरिका के उस वक्त के प्रेसिडेंट थे, उनको एक लेटर लिखते हैं 2 अगस्त 1939 में, जहां वो एक वार्निंग रिक्वेस्ट करते हैं बोलने के लिए कि अगर ऐसा एक बॉम्ब किसी पोर्ट पर पड़ा तो वो पोर्ट को तो डिस्ट्रॉय कर ही देगा, उसका सर्वनाश तो करेगा, लेकिन उसके आजू बाजू के एरिया को भी नाश कर देगा, पूरी टेरिटरी डिस्ट्रॉय कर देगा। His words did not fail to have an effect. The Americans developed the atomic bomb in a secret project of their own and dropped in the Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki in August 1945. तो उनके पत्र का असर नहीं हुआ ऐसा नहीं है, हुआ। किस किस तरीके से हुआ? तो अमेरिका ने अपने अपने खुद के बॉम्ब्स बना दिए सीक्रेटली, और फिर उन्होंने जापानीज़ सिटीज़ हिरोशिमा और नागासाकी पर 1945 में अगस्त में डाला, जो हम जानते हैं कि वर्ल्ड वॉर II था। Einstein was deeply shaken by the extent of this destruction. This time he wrote a public missive to the United Nations. तो इससे वो बहुत आहत हुई थी आइंस्टाइन को। तो उन्होंने क्या किया, पब्लिक मैसिव लिखा। एक मैसिव होता है, बड़ा लेटर होता है एक्सप्लेनेशन में का, जो उन्होंने यूनाइटेड नेशंस को लिखा। In it, he proposed the formation of a world government. Unlike the letter to Roosevelt, this one made no impact. तो यहाँ उन्होंने एक वर्ल्ड गवर्नमेंट फॉर्मेशन के लिए भी रिक्वेस्ट की, तो रूजवेल्ट के लेटर की तरह यहाँ भी यूनाइटेड नेशन में भी उनके पत्र का कोई असर नहीं हुआ। But over the next decade, Einstein got even more involved in politics, agitating from an end to the arms building up and using his popularity to campaign for peace and democracy. तो इस लेटर का असर नहीं हुआ, तो उन्होंने क्या किया, पॉलिटिक्स में थोड़े से एग्रेसिव हो गए, एक्टिव हो गए। तो उनकी पॉपुलैरिटी का उन्होंने क्या फ़ायदा उठाया कि सारे देशों को बोलने लगे कि कैंपेन करने लगे कि प्लीज़ आप आर्म्स बिल्डअप मत कीजिए, इससे सिर्फ सर्वनाश ही होगा। तो पीस और डेमोक्रेसी के लिए उन्होंने बहुत सारी सराहना की, विश्व भर में बहुत ही मेहनत की उन्होंने आगे जाके।
When Einstein died in 1955 at the age of 76, he was celebrated as a visionary and world citizen as much as a scientific genius. So 1955 में 76 साल की उम्र में जब उनका देहांत हुआ तो पूरी दुनिया ने उनको एक विजनरी की नज़र से देखा। विजनरी मतलब जो दुनिया का अच्छा सोचते हैं और भला सोचते हैं, दूर की दृष्टि से सोचते हैं। हालांकि ना एक साइंटिफिक की नज़र से देखा कि सिर्फ साइंटिफिक जीनियस ही नहीं थे, एक अच्छे विजनरी थे Albert Einstein. So if you want further clarifications please review the video again. यहाँ हमारा चैप्टर खत्म होता है। अगर आप चाहते हो तो इस वीडियो को फिर से देखना ना भूलें। Okay, thank you, bye everyone.